Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Shikhumit. तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लाई हूँ वो है fish Curry कि आप घर पे ईज़िली और एकदम बिहारी Style में जो होता है कि मार्केट में सरसों वाली मसाले से आपको बनाना बताऊंगी कि आप कैसे बना सकते हैं सिंपल तरीके से। तो यहाँ मैंने लिया है लगभग डेढ़ किलो मछली लिया है, तो उसे मैंने दुकान से जो है पहले से ही कटवा के घर पे लाई थी। तो लाने के बाद आप जब भी मछली घर पे लाए तो उसे तुरंत ही धुले, नहीं तो अगर अगर आप रख देते हैं एक या दो घंटे के लिए या फिर वैसे अदरवाइज़ तो, तो मछली ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं आपके। तो जब भी आप मार्केट से मछली लाए तो उसे तुरंत धुले और अच्छे पानी से धुले और उसको छः से सात बार पानी से धुलें। और ये जो किनारे किनारे सब लगे रहते हैं तो उसे निकालते हुए अच्छे से मस, जो मछली का मेन जो पार्ट होता है वो होता है मछली की धुलाई के ऊपर सारा डिपेंड होता है आपका टेस्ट मछली का। तो मछली को अच्छे से धुले। तो यहाँ मैंने मछली को धुल लिया है। अब इसमें जो है आपको हल्दी मिला के रखना है, इससे जो है मछली का जो है कि ख़राब नहीं होता है आपके और इस अच्छे लंबे टाइम तक चल जाता है। कि अगर आपको जल्दबाजी अभी नहीं बनाना चाह रहे हैं तो आप ये काम करके उसके बाद आप आराम से बनाइए तो कोई दिक्कत नहीं है। आप मछली धुल के उसमें हल्दी मिला के आप ढक के रख दीजिए। तो अब मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने जो है तीन से चार लहसुन की कलियाँ छिली हुई थी और साथ आपके लाल मिर्च और लगभग आधा चम्मच आपके जो है मरीच और यहाँ पे जो है एक चम्मच लगभग सरसों के दाने और यहाँ पे धनिया एक चम्मच और आपका जीरा लिया और थोड़े से कुछ गरम मसाले लिए हैं। तो इन सबको जो है मिक्सी में डाल के आपको थोड़ा पानी डालना है। तो पानी डाल के एकदम अच्छे से ग्राइंड करना है और ज़रा एकदम जो इसका थिकनेस है एकदम पतला रखना है। तो देखिए मैंने पीस लिया है।
अब मछली फ्राई करेंगे तो फ्राई करते समय आपको थोड़ा उसमें नमक मिला के तब फ्राई करना है। फ्राई करते समय तेल अच्छा खासा लाल हो।
तो आपको सारे पीसेस जैसे वन बाय वन करके आपको पीसेस डालने हैं अपने तेल के अकॉर्डिंग कि आप कितना तेल डालें उस हिसाब से, ताकि क्योंकि जो पीस में है सारा तेल जो है आपका कवर हो जाए, क्योंकि तेल के बाहर नहीं जाए। अगर तेल के बाहर जाता है तो आपका जो है चिपक जाता है और मछली टूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और उसे तुरंत निकालना भी नहीं होता है कि तुरंत पलटना है। तो आप जब भी पहले मछली डालें तो उसको मछली डालने के बाद उसको लगभग आपको एक से दो मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। जब आपको लगे कि हाँ थोड़ा एक साइड पक गया है उसके बाद ही आपको पलटना है मछली को। और यहाँ मैंने डाला और एक से दो मिनट आपको देखिए तब यहाँ पलटेंगे, इससे आपकी जो है मछली टूटती नहीं है। नहीं तो अगर आप तुरंत उसको पलटे से छुएंगे तो मछली के टूट जाते हैं आपके सारे, फिर वो मज़े नहीं आते खाने में। तो यहाँ पे और ये जो है मैं डायरेक्ट ग्रेवी के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा इसको लाल नहीं करेंगे, उसे फिर तुरंत निकाल लेंगे।
अगर आप तली हुई मछली खाना चाहते हो तो थोड़ा सा उसको अच्छे से और तले, जब तक रेड ना हो जाए अच्छे से, उसके बाद आप निकालें। तो यहाँ मैंने बस हल्का ब्राउन किया है, ऐसे हल्के शेड में, उसके बाद आपको तुरंत मैंने निकाल लिया है। तो ऐसे ही करके जितनी सारी मछलियाँ हैं आपको वन बाय वन करके सारी बारी से बारी मछली को अच्छे से तल के सारा निकाल लेना है। अब यहाँ पे मैंने जो है सारी मछली तल ली है। तो अब इसमें जो है तेल थोड़ा कम हो गया है तो आप थोड़ा सा तेल और डालेंगे इसमें। तो यहाँ पे तेल मैंने डाल दिया। अब इसमें तड़का मैंने दिया है लगभग आधा चम्मच सरसों और आधा चम्मच आपका मेथी के दाने का। तो दोनों को तड़का दिया है तो उसको थोड़ा देर वेट करेंगे कि थोड़ी ये लाल हो जाए। लाल होने के बाद फिर मैंने जो है कि यहाँ पे जो तड़का दिया है हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ का। तो लहसुन की कलियों का तड़का दिया और थोड़ा सा इसमें जो है एक प्याज का डाला है, प्याज ऑप्शन है, अगर आप खाते हैं तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ प्याज को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है प्याज मैंने डाला है, तो अब एक ही प्याज डाला है। तो डालने के बाद उसे जो है थोड़ी देर के लिए भूजेंगे कि हल्का ब्राउन शेड आने तक।
जो आपको गैस का फ्लेम है वो आपको इस वक्त मीडियम ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करना, नहीं तो प्याज की जलने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तो आपको मीडियम फ्लेम पे और बराबर आपको चलाना रहना है कि आपको इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो अगर जल जाते हैं तो आपके टेस्ट ख़राब हो जाते हैं। तो ये जो है यहाँ पे देखिए मेरा लगभग जो है प्याज भूज चुका है। अब मसाला डालेंगे। तो मसाला जो मैंने पीसा हुआ था मिक्सी में वही सारा मसाला इसमें डालेंगे। अब जो आपको गैस का फ्लेम है वो आपको जो है लो कर देना है और लो फ्लेम पे ही आपको जो है मसाले को भूनना है। सबसे जो इसमें जो टेस्ट वाली बात आती है, जो काम रहता है, जो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, यही है कि आपको मसाले बहुत अच्छे से भूनने हैं, वो भी धीमी आंच पे और धीरे धीरे करते हुए। तो यहाँ पे मैंने जो है नमक डाल दिया है टेस्ट अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे नमक डालने के बाद इसे जो है कि अब भूजेंगे मसाले, धीमे आंच पे ही भूनना है और उसे चलाते रहना है। आपको ज़रा भी मतलब रुकना नहीं तो इसे लगने के चांसेस रहते हैं। तो आपको बराबर इसको कलछी को अपने घुमाते रहना है, चलाते रहना है और जिससे मसाला आपके लगे नहीं चारों तरफ से और अच्छे से आपके मसाला जो है भून भून जाए। तो यहाँ देखिए कि मैंने लगभग मेरे मसाला भून चुके हैं। तो यहाँ पे जो आप कैसे पता करेंगे मसाला भून चुके हैं कि जब आप ये किनारे किनारे से जब साइड से आपको जो तेल जो है छोड़ने लगे, जब तेल आपका ऊपर आने लगता है तो समझ में आता है कि हाँ मसाला बहुत अच्छे तरीके से भून चुका है। तो देखिए यहाँ पे जो है तेल आ रहे हैं, छोटे छोटे जो बुलबुले हो रहे हैं तेल के, तो हो चुका है। तो लगभग आप मेरा एट्टी परसेंट मसाला भून चुका है, लेकिन तब पर भी इसे जो है अभी थोड़ी देर और चलाएंगे, इसे जो है दो से तीन मिनट तक और भूनेंगे मसाले को।
और कलछी को हमेशा बराबर आपको चलाते रहना है। आपको वहीं खड़े हो कि आपको जो है मसाला भूनना है। तो देखिए यहाँ पे मेरे पूरे मसाले भून चुके और तेल देखिए अच्छे खासे छोड़े हुए हैं। तो अब यहाँ पे जो है पानी डालेंगे हम। तो पानी अपनी ग्रेवी के अकॉर्डिंग डालेंगे कि आप कितना ग्रेवी का थिकनेस रखना चाहते हैं। आपको उसी अकॉर्डिंग आपको पानी डालना है। और ये मछली है तो मछली का जो थोड़ा सा टेस्ट होता है वो ठंडे पे और मज़े आते हैं। तो जैसे जैसे वो ठंडे होती जाती है मछली तो ग्रेवी जो है इसकी गाढ़ी होती जाती है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको जो है पानी डालना है। तो मैंने इतनी जो है रखा है। तो अब जो मछली यहाँ पे मैंने डाला है, थोड़ा सा हल्का जब बुलबुले टाइप के हो तो आपको मछली डाल देना है ग्रेवी। अब मछली डालने के बाद उसको ज़्यादा चलाना नहीं है, उसको जो है ढकना भी नहीं है, ऐसे ही खुले पे ही बिना ढके, इसको बिना ढके अब आपको जो है अपनी गैस का जो फ्लेम है वो आपको मीडियम कर देना है। और मछली को जो है साइड साइड से जो भी हो उसको थोड़ा सा अंदर ग्रेवी में अच्छे से ऑब्जर्व कर देना है। और उसे जो है आप ग्रेवी को अच्छी तरह से पकाएंगे अब मीडियम फ्लेम करते हुए। तो इसको ऐसे ही छोड़ देना है, इसको ढकना नहीं है। ढकने पे क्या होता है कि इसका जो ग्रेवी है वो साइड साइड से निकलने लगते हैं मसाले, तो उससे टेस्ट नहीं अच्छे आते। तो इसको ऐसे ही आपको जो है पकाना है और बस थोड़ा थोड़ा साइड साइड से उसको घुमाते रहेंगे कि आपकी जो मछली है वो ग्रेवी में अच्छे से ऑब्ज़र्व हो जाए और उसमें भी टेस्ट थोड़ा सा चला जाए, तो उससे काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ देखिए कितने अच्छे से बॉयल हो रहा है और यहाँ पे जो है कि लगभग हमारी एट्टी परसेंट जो मछली है वो बन भी चुकी है, पक भी चुकी है। बस आपको जो है यहाँ पे अब हो चुका है। अब यहाँ पे जो है आपको धनिया की पत्ती डालनी है। धनिया की पत्ती से टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो धनिया पत्ती डालने के बाद इसे जो है थोड़ी देर और पकाएंगे, लगभग आपको पाँच मिनट तक। आपको जो ग्रेवी है उसको लगभग आपको बीस से पच्चीस मिनट तक ही पकाना है लगभग। एक इससे जो है कि तभी आपका जो है टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और ये जो है बिहारी Style बता रहे हैं तो ऐसे ही बनती बिहारी Style में बिहारियों को खाना। मछली चावल मतलब बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार आता है खाने में। तो ये जो है रेसिपी मैंने जो बताई ये आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने घर पे बनाइएगा। एकदम यूनिक रेसिपी है, तो आप ज़रूर ट्राई करना और बनाना और कमेंट में करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए दोस्तों, मेरी जो है लगभग जो है मछली यहाँ पे अब तैयार हो चुकी है।
तो ये वीडियो आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और उसके बगल में बेल आइकन का बटन होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा जब भी मैं वीडियो पोस्ट करती हूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।